Hello guys, welcome to my YouTube channel pro creators. दोस्तों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं youtube studio की क्लास नंबर 13। तो दोस्तों इससे पहले जो मैंने 10 क्लासेस बनाई हैं उसमें मैंने youtube studio के पूरे बेसिक बताए थे और दोस्तों इलेवंथ क्लास से मैंने थोड़ी एडवांस और प्रो लेवल की चीज़ें यहाँ पर बता रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आपने उन क्लासेस को नहीं देखा तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, सभी को आप वॉच कर लेना। तो दोस्तों आज की क्लास में हम ऐसे टॉपिक को कवर करने वाले हैं जो कि दोस्तों कई दोस्त यहाँ पर अपना यूट्यूब चैनल बना लेते हैं, उस पर वीडियोस भी डालते रहते हैं, लेकिन ये चीज़ को वो अपने चैनल पर नहीं करते हैं। तो दोस्तों इसका नेम यहाँ पर है channel keywords. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम channel keywords को डिटेल में सीखने वाले हैं। दोस्तों आइए अब ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और स्टार्ट करते हैं youtube studio की क्लास नंबर 13। दोस्तों अभी हम यहाँ पर मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने youtube studio को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों ये मेरा फर्स्ट टेक्निकल चैनल है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर मैं बहुत सी इंफॉर्मेटिव वीडियोस डालता रहता हूँ। तो दोस्तों अगर आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे भी जरूर कर लेना, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम सीखने वाले हैं channel keywords के बारे में। तो दोस्तों channel keywords लगाने से देखिए होता क्या है, जैसे कि दोस्तों आप अपनी वीडियो को जब टैगिंग देते हैं, ठीक है, जब आप अपनी वीडियोस को टैग्स लगाते हैं तो दोस्तों उससे आपकी वीडियो की रीच बढ़ती है, इंप्रेशन बढ़ता है, क्योंकि दोस्तों टैग लगाने से आप यूट्यूब को बता रहे हो कि आपकी वीडियो किस किस टॉपिक के साथ रिलेटेड है। तो दोस्तों बिल्कुल इसी तरीके से जो आपके यहाँ पर चैनल के कीवर्ड्स मतलब कि टैग्स होंगे तो दोस्तों वो भी बताएंगे यूट्यूब के एल्गोरिदम को कि आपका चैनल कौन सी कैटेगरी में आता है, मतलब कि आपके चैनल पर जब कोई उस कीवर्ड पर सर्च करेगा तो दोस्तों आपका चैनल वहां पर रैंक होगा और आपके चैनल की दोस्तों रीच बढ़ने के यहाँ पर चांसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये होता है channel keywords, मतलब कि जैसे आप वीडियो को टैगिंग देते हैं बिल्कुल इसी तरीके से दोस्तों जो चैनल के कीवर्ड्स हैं वो चैनल की एक टैगिंग की तरह है, ठीक है। तो दोस्तों आइए अब सीखते हैं कि कैसे हम चैनल कीवर्ड को ओपन करके उसे लगा सकते हैं बिल्कुल राइट वे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर चले जाना है settings पर, ठीक है। youtube studio में जाने के बाद आपको settings पर जाना है, देन आपको यहाँ पर चैनल पर चले जाना है। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर बहुत सारे टैग्स लगाए हुए हैं, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल इसी तरीके से आपको यहाँ पर चैनल पर जाकर अपने यहाँ पर कीवर्ड्स को डालना है। तो दोस्तों मान लीजिए कि आपकी यहाँ पर आपने चैनल ओपन किया कॉमेडी का, ठीक है। तो आपको दोस्तों कैसे पता चलेगा कि आप कौन से कीवर्ड्स यहाँ पर डालें। तो अगर आपने अपने चैनल का नेम यहाँ पर रखा कॉमेडी किंग, तो दोस्तों सबसे पहले आपको कैसे डालना है, king comedy, comedy king, the comedy king, the king comedy. तो दोस्तों इस तरीके से आपको कुछ कीवर्ड्स डाल दिए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे अपने आ, मैंने आपको बताया था कि आप टैग्स कैसे दे सकते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च करना है कॉमेडी। देखिए यहाँ पर हमने कॉमेडी लिखा तो दोस्तों हमारे सामने बहुत सारे यहाँ पर टैग्स आ गए हैं, ठीक है। फिर आप यहाँ पर लिख सकते हैं कॉमेडी किंग, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर बहुत सारे इसके रिलेटेड कीवर्ड्स आ गए हैं। तो आपको क्या करना है, इन्हें सभी को कर लेना है कॉपी, ठीक है। तो जैसे आप इन्हें कॉपी करेंगे यहाँ पर दोस्तों अपना आपको नोटपैड एक ओपन कर लेना है, ठीक है। उसे ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इसे पेस्ट करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से देखना है कि आपको कौन कौन से यहाँ पर जो है वो रिलेवेंट लगते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर 2.0 हम इसे कट कर देते हैं, 99 ये कट कर देते हैं और इसे भी कट कर लेते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर इसे भी कट कर लिया, ठीक है। और यहाँ पर देखिए अभी ये मुझे लग रहा है कि कुछ रिलेवेंट है। तो दोस्तों आपके यहाँ पर क्या करना है, अपने माइंड से थोड़ा देखना है कि कौन सा यहाँ पर टैग आपके चैनल को आगे लेकर जा सकता है। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा अभी Kapil शर्मा शो है जो वो बहुत ज़्यादा चल रहा है, ठीक है। तो आपका अगर कॉमेडी चैनल है तो आप वहाँ पर टैग दे सकते हैं Kapil शर्मा शो के भी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये किया, उसके बाद आपको ये ऐसा कर दिया, उसके बाद आपको इसे कर लेना है कॉपी, ठीक है। देन आपको यहाँ पर नोटपैड में इसे भी डाल लेना है, ठीक है, और इसे भी करना है पेस्ट, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से जो भी फील्ड का आपका चैनल होगा, अगर आप यहाँ पर टेक फील्ड से रिलेटेड हो, ठीक है, तो आपको सबसे पहले अपने यहाँ पर जो आपका नेम है उसको शफल करके डालना है। उसके बाद दोस्तों आपके जो कई यहाँ पर आपकी फील्ड के जो यहाँ पर फेमस चैनल है, ठीक है, तो दोस्तों आप उनके नेम भी यहाँ पर channel keywords में डाल सकते हैं, क्योंकि आप उनको एक तरीके से अपने चैनल को टैग कर रहे हो, ठीक है, जो कि किसी को दिखाई नहीं देता, वो तो आपके चैनल का ही होता है, आपके चैनल की रीच का ही होता है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों डालकर आपको उसके बाद जैसे आप टैगिंग देते हैं बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर आपको कॉमा लगा देने हैं, ठीक है। सभी को लगाने के बाद देखिए यहाँ पर मैं अभी सभी को फटाफट से लगा देता हूँ। देखिए जैसे आपने सभी को कॉमा लगा दिया, उसके बाद कंट्रोल एक कंट्रोल सी, देन आपको फिर से यहाँ पर जाना है अपने जहाँ पर हमने खोला था चैनल से कीवर्ड्स को, और यहाँ पर जाकर आपको उसे कर देना है पेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये सारे टैग्स अभी यहाँ पर लग चुके हैं। तो यहाँ पर आप सिर्फ 500 वर्ड्स तक लगा सकते हैं, ठीक है। मेरी तो पहली टैगिंग हुई हुई थी, लेकिन मैंने यहाँ पर एज ए एग्जाम्पल सिर्फ आपको बताना था, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर इन्हें भी पेस्ट करके आपको दिखा दिया। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर channel keywords को एक बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर लगा सकते हैं अपने चैनल पर। दोस्तों देखिए ये एक टर्म थी आपके youtube studio के लिए जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। तो दोस्तों मैंने बिल्कुल इसी तरीके से अपनी 9 या 10 मिनट्स की सारी youtube studio क्लासेस बनाई है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं बिगिनर से प्रो लेवल तक जाना, पूरी डिटेल में youtube studio को सीखना, तो दोस्तों अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और दोस्तों सभी उन सभी क्लासेस को वॉच कर लो, ठीक है। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय।